नमस्कार साथियों, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं मैथ्स का एक टॉपिक जिसका नाम है Pipe & Cistern. यानी कि आज हम कंप्लीटली एक जीरो से लेकर हाई लेवल तक के सभी के सभी नल और टंकी यानी कि Pipe & Cistern से जुड़े क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और बेसिक से क्वेश्चंस करेंगे, साथ में उसका एवरेज पार्ट करेंगे और लास्ट में हाई लेवल तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करते चलेंगे। सो आई होप कि आपको सभी चीज़ें यहाँ तक क्लियर होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं basic concept of Pipe & Cistern। देखिए, बेसिक कॉन्सेप्ट की जब मैं आपसे चर्चा कर लेता हूँ, क्या होता है, Pipe & Cistern as well work करता है जैसे कि हमने एक टॉपिक पढ़ा था time and work. Time and work की तरह ही ये भी हमारा टॉपिक होता है, इसे हम बहुत आसानी से करेंगे कि एक्चुअली क्या होता है, क्या कुछ नल दिए गए होते हैं, नल एक है और नल दो है। जब वह एक नल किसी टंक को भरता है या किसी टब को भरता है तब प्लस का प्रयोग कर लेंगे, और जब वह किसी भी टैंक या टब को खाली करता है या हौज को खाली करता है तब हम माइनस का प्रयोग कर लेंगे। एक बेहतरीन सेशन के साथ मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं Pipe & Cistern। सो आई होप कि आपको यहाँ तक सभी चीज़ें क्लियर होंगी। आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया है पाइप ए किसी टैंक को आठ छः घंटे में भरता है, तो देखिए ए छः घंटे लिख लेते हैं, जबकि पाइप बी उसी टैंक को आठ घंटे में खाली कर लेता है। पाइप बी आठ घंटे में उसे खाली कर लेता है, ये चीज़ हमें दी गई है। देखिए ये मैंने ले लिया आपके लिए पाइप बी, और पाइप बी जो है वो आठ घंटे में खाली करता है। खाली करने के लिए माइनस का प्रयोग करेंगे और भरने के लिए हम प्लस का प्रयोग करेंगे, और प्लस ना भी लगाएं तो भी चलेगा। अब क्या कहते हैं, यदि दोनों एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी, खाली टंकी को कितने समय में भर जाएगी, यानी खाली टंकी है वह कितने समय में भर जाएगी जब ये दोनों एक साथ खोल दिए जाएं। आपको क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम लेना है। एलसीएम बोले तो एक ऐसा नंबर पिक कीजिए जो कि छः और आठ की गुणज में आता हो। मैंने आपके लिए नंबर पिक किया चौबीस, छः से चौबीस को भाग देंगे कितनी बार जाएगा, चार बार, और ये किसका वैल्यू है भाई, प्लस का। और आठ से चौबीस को भाग देंगे कितनी बार जाएगा, तीन बार, ये किसका वैल्यू है, माइनस का। अब जब ये दोनों मिलकर कार्य करेंगे तो ए आपका चार वर्क कर रहा है और वी आपका तीन निकाल रहा है, यानी ये चार की क्षमता से भर रहा है और ये तीन की क्षमता से खाली कर रहा है। दोनों को जोड़िएगा कितना होगा, एक, चौबीस बाई एक बराबर चौबीस घंटे। यानी कि जब एक साथ दोनों नल कार्य करेंगे, दोनों पाइप कार्य करेंगे तो चौबीस घंटे में टंकी भर जाएगी। एक खाली टंकी जो है वो चौबीस घंटे में भर जाएगी। That is option C is a correct answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
एक नल किसी हौज को 10 घंटे में भरता है, तो हमने कहा कि पहला वाला जो नल है वो कितने घंटे, 10 घंटे। दूसरा नल उसे 5 घंटे में खाली कर देता है। दूसरा वाला नल जो है वो 5 घंटे में खाली कर देता है। यदि भरे हौज को दोनों नलों को खोल दिया जाए तो भरा हुआ हौज कितने घंटे में खाली हो जाएगा, ये चीज़ आपसे पूछी जा रही है। देखिए 10 और 5 का एलसीएम ले लेंगे 10, 10 से अगर हम भाग करेंगे 10 को कितना आएगा 1, और 5 से भाग करेंगे अगर हम 10 को तो कितना आएगा माइनस का 2। अब दोनों को जोड़िएगा, कितना आया 1, 1 से भाग कर दीजिए, यानी कि 10 घंटे में भरा हुआ हौज खाली हो जाएगा। That is option B is a correct answer. Next question की ओर बढ़ेंगे और ध्यान से प्रश्न को पढ़ेंगे। दो नल एक साथ किसी तालाब को 12 घंटे में भर सकते हैं, यानी अब पहला नल और दूसरा नल दोनों मिलकर आएंगे और 12 घंटे में किसी को भरेंगे। तो देखिए मैंने कहा एन वन ले लेते हैं मानो, और उसके साथ एन टू ले लेते हैं, और इन्हें कितना समय लगता है, 12 घंटे लगता है। फिर क्या कहा गया है वो चीज़ समझिएगा। यदि अकेले पहला नल उसे 20 घंटे में भरता है, हमने पहला नल अकेले लिया, कितने घंटे लेते हैं, 20 घंटे में भरता है, तो अकेले दूसरा नल उसे कितने घंटे में भरेगा। देखिए 20 और 12 का एलसीएम ले लीजिएगा 60, 12 पंजा 60 और 20 तीना 60। अब उसने कहा है अकेले वी, तो देखिए जब नल वन और नल टू यानी पाइप फर्स्ट और पाइप सेकंड दोनों मिलकर कार्य कर रहे थे तो 5 वर्क कर रहे थे, और जब अकेला फर्स्ट कर रहा था 3 कर रहा था, दोनों का अंतर कितना हुआ 2। आपको इसे 2 से भाग देना है, 60 को 2 से भाग देंगे कितना हो जाएगा 30 घंटे। That is option C is a correct answer. आइए इसी के साथ अगले प्रश्न पर आते हैं। एक टंकी की पेंदी में दो छिद्र हैं, कितने छिद्र हैं, दो। दोनों एक साथ खुले रहने पर टंकी को 6 घंटे में खाली कर देते हैं, यानी जब दोनों छिद्र खुले रहेंगे एक साथ तो 6 घंटे में टंकी खाली हो जाएगी, ये चीज़ कही गई। अब आगे बढ़ते हैं। यदि अकेले पहला छिद्र टंकी को 15 घंटे में खाली कर सकता है तो अकेले दूसरा छिद्र जो है वो टंकी को कितने समय में खाली कर देगा। देखिए मैं आपसे कह रहा हूँ टंकी यहाँ ले लेते हैं टैंक 1 और टैंक 2, दोनों जब खाली करते हैं तो कितना घंटा लेते हैं, 6 घंटा। खाली करना माइनस प्रयोग कर लें, और पहला वाला जब है कितना घंटा, 15 घंटा, दोनों का एलसीएम ले लो 30, 6 से कितनी बार जाएगा 5 बार, और 15 से कितनी बार जाएगा 2 ही बार। अब इन दोनों का अंतर देखो, 5 और 2 का अंतर कितना हुआ, 3 हुआ ना, 3 से इसे डिवाइड कर दो, कितना आया 10।
यानी कि अकेले दूसरा वाला जो टंकी है उसे हमें खाली करने में बारह घंटे लगेंगे या दस घंटे लगेंगे? लगेंगे भाई दस घंटे। That is option B is a correct answer. Clear? क्यों लगेंगे? क्योंकि ये फाइव वर्क कर रहे हैं, ये टू वर्क कर रहे हैं इफिशियंसी के अकॉर्डिंग। अब ये पाँच दोनों मिलकर हैं, पहला वाला दो करता है तो अंतर कितना आया? तीन, इसलिए टोटल को तीन से डिवाइड कर दीजिए, आ जाएगा आपका दस घंटे। वेरी गुड। सेशन पसंद आ रहा है तो साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथी संबंधी जो भी आपके हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, सभी को सेशन शेयर अवश्य कर दीजिए और लाइक करना कदापि ना भूलिएगा। एक नल किसी हौज को 25 मिनट में भर सकता है। एक नल यानी कि मुझे दिया गया है नल नंबर एक, मैं ले लेता हूं आपका पाइप वन मानो, और ये कितने मिनट में भर सकता है? 25 मिनट में। दूसरा 50 मिनट में खाली कर सकता है, यानी कि पाइप टू, और ये खाली कर रहा है यानी कि माइनस का कितना? 50। दोनों का एलसीएम ले लो, क्योंकि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो हौज कितने समय में भर जाएगा, ये चीज़ पूछी है। 25 और 50 का एलसीएम कितना ले लेते हैं? 50। 25 दूना 50 और 50 इका 50। अब देखो दोनों मिलेंगे तो प्लस का दो माइनस का एक कितना आएगा? प्लस का एक। 50 को एक से भाग देंगे, कितना हो गया? 50 मिनट। That is जब दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएंगे तो हौज हमारा 50 मिनट में भर जाएगा। Option D is a correct answer. आइए अगला क्वेश्चन। दो नल एक हौज को क्रमशः तीन घंटे तथा चार घंटे में भर सकते हैं, यानी कि एक पाइप वन है तीन घंटे लेता है, पाइप टू है चार घंटे लेता है, तथा एक निकास नल उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। एक पाइप थ्री आ गया उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नल खोल दिए जाएं तो हौज कितने समय में भरेगा, ये चीज़ पूछी जा रही है। देखो पाइप वन तीन घंटे, पाइप टू चार घंटे और पाइप थ्री माइनस के दो घंटे, क्योंकि ये खाली कर रहा है और ये दोनों भर रहे हैं। इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना ले लेते हैं? बारह। तीन से बारह को डिवाइड करेंगे चार, पाइप वन, चार से बारह को डिवाइड करेंगे तीन और दो से बारह को डिवाइड करेंगे छः। अब जब तीनों मिलकर कार्य करेंगे, देखिए प्लस का चार प्लस का तीन कितना हुआ? प्लस का सात, माइनस का छः कितना बचा? प्लस का एक, एक से इसे भाग दे दो, कितने घंटे लग जाएंगे? बारह घंटे। That is option D one is the right answer. जब तीनों नल खोल दिए जाएंगे तो हौज को भरने में बारह घंटे का समय लगेगा, क्योंकि सात के रेशियो से भरा जा रहा है और छः के रेशियो से खाली किया जा रहा है, इसलिए अंतर कितना हुआ? एक, तो टोटल को एक से डिवाइड कर देंगे। This one is the correct answer. Next question number seven.
दो पाइप एक टंकी को क्रमशः पंद्रह और बारह घंटे में भर सकते हैं, जबकि एक तीसरा पाइप इसे बीस घंटे में खाली कर सकता है। यदि टंकी खाली है तो सभी पाइपों को खोल दिया जाता है, टंकी कितने समय में भर जाएगी, यह चीज़ आपसे पूछी गई है। देखो पहला आया पाइप वन पंद्रह घंटे, पाइप टू बारह घंटे, और इसके बाद आ जाता है अभी पाइप थ्री। पाइप थ्री लेता है बीस घंटे खाली करने में। इन तीनों का एलसीएम ले लीजिएगा साठ, ठीक है। अब पंद्रह चौक साठ, बारह पंजे साठ, बीस तीना साठ। अब जब तीनों एक साथ को लेंगे तो देखो प्लस वाले पाँच और चार कितना हुआ नौ, माइनस वाला तीन, नौ कार्य हो रहे हैं, नौ नौ की स्पीड से भरा जा रहा है और तीन की स्पीड से खाली करा जा रहा है, तो कुल मिला के कितना पहुंच रहा है, छः पहुंच रहा है। टंकी में कितना पहुंच रहा है पानी, छः की स्पीड से पहुंच रहा है, तो छः दाएं साठ, यानी कि कितने घंटे लगेंगे भाई, दस घंटे में टंकी पूरी भर जाएगी। कोई भी टेंशन हो कमेंट बॉक्स सदैव आपके लिए खुला हुआ है, आप अपनी प्रतिक्रियाएं हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक करके दोस्तों के साथ सेशन को कदापि शेयर करना ना भूलें, और फर्स्ट टाइम अगर जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी अवश्य क्लिक कर लें। क्वेश्चन नंबर आठ, दो पाइप ए तथा बी एक हौज को क्रमशः तीस मिनट तथा चालीस मिनट में भर सकते हैं, यानी कि ए है कितने मिनट लेता है, तीस मिनट, और वी अपना है कितने मिनट लेता है, चालीस मिनट। दोनों पाइपों को एक साथ चालू किया गया, यदि हौज को चौबीस मिनट में भरना हो तो दूसरे पाइप को कब बंद करना होगा। अब हमसे क्या कहा गया उसे करेंगे, लेकिन इसका एलसीएम ले लीजिए। तीस और चालीस का एलसीएम हमने दे दिया एक सौ बीस, तीस चौक और चालीस तिया एक सौ बीस। उसने कहा यदि हौज को चौबीस मिनट में भरना हो, यानी चौबीस मिनट में हमें हौज भरना है, तो दूसरा पाइप कब बंद कर देना चाहिए। बंद कौन सा होगा, दूसरा वाला। पहला वाला तो लगातार कार्य करता रहेगा, पहले वाला किसकी रेशियो से कार्य कर रहा है, चार की से। चौबीस चौक कितना होगा, छियानवे। एक सौ बीस से छियानवे कम कर दो क्योंकि ये पहला वाला निबट गया, बचा कितना यहाँ पे चौबीस। अब चौबीस को कार्य करने कौन आएगा, तीन की क्षमता वाला। देखो चौबीस को जब मैं भाग आपको दूंगा तीन से, तो चौबीस भाग तीन बराबर कितना हो जाएगा, आठ। यानी कि दूसरे वाले पाइप को आठ मिनट के बाद बंद कर देने पर हौज चौबीस मिनट में कंप्लीट भर जाएगा। That is option B is a correct answer. आइए इसी के साथ अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है यदि किसी टैंक के एक बटा तीन भरे होने पर उसमें अस्सी लीटर पानी आता है तो उसके आधा भरे होने में उसमें कितना पानी आएगा। देखिए कितना बढ़िया प्यारा क्वेश्चन है। एक बटा तीन भाग अस्सी लीटर के बराबर है, एक बटा तीन भाग अस्सी लीटर के बराबर है, तो हम यहाँ से एक भाग की क्षमता ले लेते हैं। एक किसके बराबर हो गया, दो सौ चालीस के हो गया।
ठीक है, अब उसने कहा आधा तो आधा यानी दो से यहाँ भाग दे दो और दो से यहाँ भाग दे दो। एक दो सौ चालीस को दो से भाग देंगे यानी कि कितना हो गया एक सौ बीस litre. That is option number B is a correct answer. इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी टंकी का तीन बटे चार भाग भरा हुआ है और उसमें से तीस लीटर पानी निकाला जाता है तो टंकी खाली हो जाती है, टंकी की धारिता ज्ञात कीजिए। बहुत शानदार है। देखो तीन बटा चार भाग और ये किसके बराबर हो गया, तीस लीटर के बराबर हो गया। यहाँ से एक भाग निकालेंगे यानी धारिता हो जाएगी, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, तीस गुणा चार बटा तीन, और तीन से तीस को डिवाइड किया दस, दस की चार से गुणा की कितने हो गया, चालीस litre. That is option number C is a correct answer. We can move next question. इसी के साथ मैं आपको अगले प्रश्न की ओर लेकर आता हूं। कोई भी तकलीफ आपको होती है, कहीं कोई समस्या होती है, कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रतिक्रिया अवश्य शेयर कर दें, बिल्कुल भी टेंशन ना लें। एक नल पानी के एक टब को छः घंटे में भर सकता है, यानी कि पाइप बंद ले लिया मैंने, और कितने घंटे, छः घंटे। टब के साथ लगा हुआ एक दूसरा नल भी टब को दस घंटे में खाली कर सकता है, यानी कि पाइप टू है और ये खाली कर रहा है दस की स्पीड से। यदि दोनों नल एक साथ खाली, एक साथ टब को खाली करते हैं, मतलब एक साथ खोल दिए जाएं तो टब में खोल दिए जाने पर टब कितने समय में भर जाएगा, यानी कि भरने में उसे कितना समय लगेगा जब एक साथ लगे हों कार्य में। तो देखिए छः और दस का एलसीएम ले लेते हैं तीस, छः पंजे तीस और दस तीना तीस। अब देखो पाँच की स्पीड से भरा जा रहा है, तीन की स्पीड से खाली हो रहा है, तो जा कितना रहा है पानी, दो की स्पीड से जा रहा है, दो से इसे भाग दे दो, पंद्रह दूना तीस, और दो ही बोले तो पंद्रह घंटे। Option number A is a correct answer. आइए इसी के साथ अगले प्रश्न में चले आते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, बहुत ध्यानपूर्वक देखें, बिल्कुल भी टेंशन ना लें, जल्दबाजी वाली कोई चीज़ नहीं है, जल्दबाजी किसी भी प्रकार की नहीं होनी है। बेसिक से क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ, मीडियम में फिर हाई लेवल तक के सभी के सभी टाइप्स के क्वेश्चंस आपको कवर अप किए जा रहे हैं। यानी एक ही वीडियो में Pipe & Cistern आप जीरो से हाई लेवल तक डिस्कस कर सकते हैं और आपको प्रॉपर तरीके से चीज़ें समझाई जा रही हैं। पसंद आ रहा है लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, और कोई भी प्रतिक्रिया अगर देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दो नल आया वा वा एक हौज को क्रमशः बीस और बत्तीस मिनट में भर सकते हैं। दोनों नल एक साथ खोल दिए जाते हैं। बताइए नल ए कब बंद कर दिया जाए कि हौज चौबीस मिनट में भर जाए। ध्यान दीजिए, ए की बात की गई, बीस मिनट बात की गई। वह की बात की गई, ये लगाता है बत्तीस मिनट। और बीस और बत्तीस का लेना है एलसीएम। बीस और बत्तीस का एलसीएम सबसे एग्जैक्ट आपको बढ़िया रहेगा, एक सौ साठ ले लीजिए। बीस अट्ठे एक सौ साठ और बत्तीस पंजे एक सौ साठ। क्लियर? अब देखिए कौन सा बंद हुआ, वो चीज़ हमसे दी गई है। ए को कब बंद करना चाहिए, यानी पहले वाले को बंद करने की बात की गई, तो दूसरा वाला तो शुरू से लेकर लास्ट तक कार्य करेगा, चौबीस मिनट कार्य करेगा। चौबीस पंजे कितना होता है, एक सौ बीस। शेष कितना रह गया, चालीस। चालीस को भरने कौन आएगा, ए आएगा। ए किस स्पीड से कार्य करता है, आठ की स्पीड से। आठ पंजे चालीस। जब आठ से चालीस को भाग देंगे कितना मिनट आएगा, पाँच मिनट। यानी कि नल ए को पाँच मिनट के बाद बंद कर देने पर पूरा टैंक जो आपका है वो चौबीस मिनट में भर जाएगा। Option C is a correct answer. इसी के साथ अपने अगले प्रश्न में चले आते हैं। ध्यान से देखिएगा, नल ए तथा वी किसी टंकी को भरने में क्रमशः बीस तथा साठ मिनट लेते हैं। ए कितने मिनट ले रहा है भाई, बीस मिनट। बी ले रहा है साठ मिनट। यदि दोनों नल खोल दिए जाएं तथा दस मिनट बाद ए को बंद कर दें तो टंकी के शेष भाग को भरने में कितना समय लगेगा। ये क्वेश्चंस आपको जैसे जैसे क्वेश्चंस में बढ़ रहे हैं वैसे वैसे लेवल आपको बढ़ता जा रहा है। किसी भी प्रकार की टेंशन ना लेते हुए प्रश्न को समझने का प्रयास अवश्य करें। देखिए बीस और साठ का एलसीएम ले लेते हैं साठ, बीस तिया साठ और साठ इक्यावन साठ। अब उसने हमें ये कहा दस मिनट बाद दोनों नल खोल दिए जाएं और दस मिनट बाद ए बंद कर दिया जाए, यानी कि दस मिनट तक तो ये दोनों मिलकर कार्य करेंगे। ए तीन की स्पीड से कर रहा था, वी एक की स्पीड से कर रहा था। तीन और एक कितना हुआ, चार। और दस मिनट तक जब ये कार्य करेंगे तो कितना कर लेंगे, साठ में से चालीस निपटा देंगे, बचेगा कितना शेष, बीस। अब जब बीस शेष बचेगा, ए बंद हो गया तो कार्य करने कौन आएगा, वी आएगा। और वी का स्पीड क्या है, एक, तो भाग एक बराबर बीस मिनट। और बीस मिनट बोले तो option D is a correct answer, यानी कि टंकी के शेष भाग को भरने में बीस मिनट का समय लगेगा। इसी के साथ अगले प्रश्न में, एक नल किसी हौज को आठ घंटे में भर सकता है, यानी पाइप वन आठ घंटे लेता है, तथा दूसरा नल उसे सोलह घंटे में खाली कर सकता है, यानी कि पाइप टू माइनस का सोलह घंटे। दोनों नल एक साथ खोल दिए जाते हैं तो हौज को पूरा भरने में कितना घंटे का समय लगेगा। देखिए सोलह और आठ का एलसीएम ले लीजिएगा सोलह, आठ दूनी सोलह, सोलह इक्कन सोलह। दोनों को चेक कीजिए, पाइप पहले वाला जो था दो की स्पीड से भर रहा था, पाइप दूसरा वाला एक की स्पीड से खाली कर रहा था। तो दो और एक का अंतर कितना हुआ, एक भाग करेंगे कितना आ जाएगा सोलह घंटा। That is option C is a correct answer. बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है क्योंकि एक एक क्वेश्चंस में आपको without any formula, without any logical sequence के अनुसार बता रहा हूं। एकदम माइंड पर स्ट्राइक करना है और धड़ाक से पकड़ना है, पड़ाक से सॉल्व कर देना है, कोई टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल। आइए इसी के साथ अगले प्रश्न में चले आते हैं। एक नल किसी पानी की टंकी को 40 मिनट में भर सकता है, यानी पाइप वन 40 मिनट, तथा दूसरा नल भरी हुई टंकी को 60 मिनट में खाली कर सकता है, यानी कि पाइप टू 60 मिनट। खाली करने के लिए माइनस, भरने के लिए प्लस। गलती से दूसरा नल को बंद किए बिना, यानी दूसरे नल को बंद किए बिना पहला नल खोल दिया गया, खाली टंकी को कितने मिनट में भर देगा, ये चीज़ आपसे पूछी जा रही है। दोनों का एलसीएम ले लीजिए 120, 40 तिया 120 और 60 दूनी 120। पाइप वन तीन की स्पीड से भर रहा था, पाइप टू दो की स्पीड से खाली कर रहा था, दोनों जोड़ेंगे कितना आएगा एक, भाग करेंगे एक बराबर 120 मिनट। 120 बोले तो option number D is a correct answer. Clear? कोई भी प्रॉब्लम होती है तुरंत कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दें और सेशन को लाइक करके साथ ही संबंधित मित्रगण, यार, दोस्त, दुश्मन जो भी हैं सभी के साथ शेयर कर दें। नल ए, बी और सी मिलकर खाली पानी की टंकी को 10 मिनट में भर सकते हैं, यानी अब क्या हुआ, तीन एक साथ आ गए। देख लो बेटा, सॉरी साथियों एक बार देख लीजिएगा, ए, बी और सी तीनों मिलकर 10 मिनट में भर सकते हैं। अकेला नल ए 30 मिनट लेता है, ठीक है, अकेला बी 40 मिनट लेता है। प्रश्न में पूछा गया है अकेला नल सी कितने मिनट में भर लेगा। देखिए इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए, इन तीनों का एलसीएम ले लेते हैं 120, 12 दाएं 120, 30 चौक 120 और 40 तिया 120। अब ध्यान देना, जब तीनों मिलकर कार्य कर रहे थे तो 12 की स्पीड से कर रहे थे, ए कर रहा था 4 की स्पीड से, बी कर रहा था 3 की स्पीड से। ए और बी जोड़ा तो 3 और 4 कितना हो गया 7, तो सी का 12 में से 7 कम किया कितना बचा 5, 5 से इसे भाग मार दो, 24 पंजा कितना होता है 120। That is option B is a correct answer. Clear? अकेला नल सी इसे भरने में 24 मिनट का समय लगेगा। आइए मैं अब आपको एक महत्वपूर्ण सूचना दे देता हूं।
सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच 21 सितंबर 2020 से आपके अपने अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट किया जा रहा है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर आपका सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच 21 सितंबर 2020 से स्टार्ट हो रहा है, जो कि ऑल गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करने वाला है। कराया जाएगा इस बैच के माध्यम से एज वेल SSC, RAILWAY और BANK. क्लियर? आइए इसके बारे में और सूचना देते हैं। अब होगा सारी समस्याओं का अंत, क्योंकि ब्रह्मास्त्र करो तैयारी सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच के संग। अब होगा सारी समस्याओं का अंत, करो तैयारी सीईटी ब्रह्मास्त्र बैच के संग। इसके लिए आप आज ही अनअकैडमी लर्निंग ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और स्वयं को रजिस्टर करने के बाद एनरोल करें। What are the benefits of subscription? अगर आप अनअकैडमी का ये सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको क्या-क्या इससे बेनिफिट होने वाले हैं, आइए डिस्कस करते हैं। पॉइंट नंबर एक, attend unlimited live classes any time everywhere anywhere, यानी कि आप लाइव क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यह है कि अगर आप किसी कारणवश लाइव क्लास में नहीं जुड़ सके, यानी कि अकॉर्डिंग टू शेड्यूल टाइम, तो आप उस क्लास को बाद में भी देख सकेंगे, यानी वो रिकॉर्डेड वर्जन में भी आपको वहीं मिल जाएगी। कहीं भी देख सकते हैं, किसी भी समय भी देख सकते हैं। Point number two, regular doubt clearing session in all courses, यानी कि रेगुलर बेसिस पर आपके जो भी डाउट होंगे उसको क्लियर किया जाएगा, आप चाहे किसी भी कोर्स के साथ जुड़े हुए हों। पॉइंट नंबर तीन, live structure courses delivered by the best educator, यानी कि जो लाइव स्ट्रक्चर कोर्सेज दिए जाते हैं वो बेस्ट एजुकेटर के द्वारा यहाँ प्रोवाइड किए जा रहे हैं। Point number four, complete preparation by the educator, यानी कि आप बिल्कुल बिगिनर हैं, जीरो से लेकर आप फाइनली सिलेक्शन तक अपनी तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल भी टेंशन ना लेते हुए। Point number fifth, take quizzes and track your learning journey. जैसे कि मैंने आपसे कहा कि आज मैंने आपको एक अध्याय पढ़ा दिया पाइप एंड सिस्टम का, अब आप क्या करेंगे, इस पर मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, इसके क्यूज देना चाहते हैं, तो वो सभी चीज़ें इस बैच के सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिल जाएंगी। Point number six, interactive and engaging live classes, यानी आप इंटरेक्टिव मोड में लाइव क्लासेस का आनंद ले सकते हैं और किसी कारणवश अगर आप लाइव क्लासेस नहीं देख सके तो रिकॉर्डेड क्लास भी आपको मिल जाएंगी। डाउनलोड पीडीएफ, यानी कि जब आपने क्लास ली, क्लास लेने में जो क्लास में आपको क्वेश्चंस कराए गए थे उसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकेंगे। Test series point number eight, यानी कि मैंने बताया था आपको मॉक टेस्ट यानी टेस्ट सीरीज भी आपको इसमें एज वेल शेड्यूल प्रोवाइड कर दी जाएंगी। प्रॉपर गाइडेंस, यानी कि आप बिल्कुल बिगनर हैं, आपको क्या करना चाहिए, कैसे किस चीज़ की तैयारी करनी चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट कैसे करना चाहिए, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे गाइडेंस भी मिलेगा। तो आज ही, आज ही अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करें और ब्रह्मास्त्र बैच को आज ही एनरोल कर लें। टॉप एजुकेटर्स की बात करते हैं जो कि इस बैच में रहने वाले हैं। ठीक है, ब्रह्मास्त्र बैच जो सीईटी के लेवल का हो रहा है, यानी कि इसके जो एजुकेटर हैं उन्हें देखिएगा। जैसे मैं आपसे बात करता हूं, राहुल अरोरा जी जी ए जी एस के साथ होंगे एक, दूसरा भुवनेश शर्मा जी जी ए जी एस के साथ होंगे और कृति सिंह जी भी जी ए जी एस की ही फैकल्टी यानी एजुकेटर आपके साथ होंगे। तो देखिए तीन हो गए। अब ऐसे ही बात कर लेते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ्स के लिए अभिनव शर्मा जी और प्रबल जी। सेम पोजीशन में चलते हैं रीजनिंग के लिए, तो रीजनिंग के लिए सुमित गोयल जी और दीपक त्रिपाठी जी इस बैच में जुड़े होंगे। एज वेल इंग्लिश की बात करें तो अमन जी और संदीप जी, ये आपको बैच के एजुकेटर्स प्रोवाइड किए गए हैं। आप एक बार प्रॉपर तरीके से देख लें और आज ही सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप एक कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं, यानी डिस्काउंट कोड आपको यूज़ करना होगा स्टडी for Dreams. आप डिस्काउंट कोड क्या यूज़ करेंगे, स्टडी for Dreams. आप वन मंथ का ले सकते हैं, थ्री मंथ्स का ले सकते हैं, सिक्स मंथ्स का ले सकते हैं, लेकिन मैं यही कहूँगा कम से कम ट्वेल्व मंथ्स का लीजिए, ट्वेल्व मंथ से कम का सब्सक्रिप्शन मत लीजिएगा, ताकि आप प्रॉपर तरीके से एक बिगिनर से लेकर अपने फाइनली सिलेक्शन तक तैयारी कर सकें। Study for Dreams coupon code use करना ना भूलिएगा। अगर आप सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपको मिलने वाला है थर्टी थ्री परसेंट ऑफ। आप ट्वेल्व मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपको मिलने वाला है फिफ्टी एट परसेंट ऑफ, और ट्वेंटी फोर मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको मिलने वाला है सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ। अब अलग-अलग कोर्स क्यों खरीदना जब एक सब्सक्रिप्शन से सब कुछ है मिलना। जब आपको एक ही सब्सक्रिप्शन से सब कुछ मिल रहा है तो आप अलग-अलग कोर्स मत खरीदिएगा। जैसे कि आपको पता है कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के कारण ऑफलाइन कोचिंग आप इस समय नहीं ले पा रहे हैं, इसलिए ऑनलाइन कोचिंग लेने के लिए आपके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी लेकर आया है ब्रह्मास्त्र बैच। इसे आज ही एनरोल करें और कूपन कोड अवश्य यूज करें स्टडी for Dreams. साथ में मैं आपको डिस्काउंट कोड अगेन बता रहा हूँ स्टडी for Dreams. और जैसे ही आप गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करेंगे, स्वयं को एनरोल करेंगे, अवधेश कुमार की प्रोफाइल को आप फॉलो करना ना भूलेगा। आज की क्लास में जो हमने डिस्कस किया था वो मैथ्स का टॉपिक था Pipe & Cistern, जो कि आने वाली आपकी ऑल अपकमिंग गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल होगा।
हमें आप टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हैं, लिंक आपको स्क्रीन पर विजिबल है और साथ में आप लॉगिन कर सकते हैं W W dot study for dreams dot in. So I hope की सभी चीज़ें प्रॉपर तरीके से क्लियर हो गई होंगी। किसी भी क्वेरी के लिए, किसी भी प्रॉब्लम के लिए कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाएं अवश्य देते रहें। मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching this session.